सार बहुत स्वागत आप सभी का आश्याम के साथ बज़ने वाले हैं वक्त है आप सभी के पसंदीदा कारेक्रम महारो राजस्थान का आप सब के साथ मैं हूँ प्रियंकार आए और मैं हूँ आपके साथ हेमंत कुमार प्रदेश की खबरों से लगा कर के देश की राजनी तिक हर हलचल हम आप तक पहुंचाएंगे फिलास शुरुवात करेंगे इस वक्की सबसे बड़ी खबर के साथ सूत्रों के हवाले से इस वक्ती सबसे बड़ी खबर मिल रही है मोती सरकार के गठन से जुड़ी ये सबसे बड़ी खबर तो नितीश कुमार ने तीन मंत्री पद मांग लिये है इस सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर है कि नितीश कुमार को रेल मंतरा ले चाहिए शिंदे गुट भी दो मंतरी पत मांग रहा है तो देखे डिमांड की बात लगातार पहले से चरचाएं थी और इसी बीच सूत्रों के हवाले से जो सबसे बड़ी खबर निकल करके आ रखी है नितीश कुमार ने तीन मंत्री पत मांगे हैं नितीश कुमार को रेल मंत्रा ले चाहिए और सुत्रों के हवाले से खबर ये भी है कि शिंदे गुट भी मंत्री पद की मांग कर रहा है नितीश कुमार बीजेपी के बाद सबसे ज़्यादा सीटे जूइत करके उनकी पाती आई है लियाजा उनकी मांग भी बड़ी तो चुंकि अब बीजेपी को पून बहुमत नहीं मिला है और ऐसे में जेडियो और टीडिपी का साथ में तो पून हो जाता है सरकार बनाने के लिए ऐसे में अब मांगे उतने लग गई है ये बड़ी खबर सुत्रों के वाले से स्वक्ति आपको बता रहा है बीजेपी ने सरकार बनाने की तीन निताओं को जिम्मेदारी दी है जिसमें अमित शाह, जेपी रड़ा और राजुनात सिंग को जिम्मेदारी दी गई है सरकार बनाने की अंडिये के सभी दलों से बात करने की जिम्मेदारी इन तीन निताओं को दी गई है सबसे बड़ी खबर सबसे अपडेट इस वक्त की तो दिली में सियासी हल चल तेज है ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहा है विजेपी ने सरकार बनाने की तीन नेताओं को जिम्यदारी देती है इसमें ग्रे मंतरी अमिक्षा, विजेपी के राश्टी अध्यक्ष, जेपी नड़ा रक्षा मंतरी राजनात सिंख शामिल है जिनें बड़ी जिम्यदारी दी गई है ताकि NDA की सरकार बन सके और एक बार फिर से प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी शपत ले सके सबी दलों से बात करनी की जिम्यदारी दी गई है आपको बताते चले कि कई निर्दली MPs ने भी ये कहा है कि हम NDA के साथ है और इसके साथ साथ कई ऐसे चोटे चोटे दल जो NDA को अपना साथ देने के लिए तयार है और इसी बीच बाँएं भी लगातार NDA के खेमे से सामने आ रही है सूत्रों के हवाले से ये सबसे बड़ी ज़ानकारी है कि नितिश कुमार ने तीन मंतरी पदों की मांग की है सरकार में रहते हुए उन्होंने का कि तीन मंतरी पद दिये जाने चाहिए कि नितिश कुमार का ये बयान जरूर हमने आपको सुनवाया था जो आया था कहा था कि बिनादेरी के सरकार बननी चाहिए ये बड़ी ज़ानकारी दिली में पलपल की जो तस्वीर है अब वो हम आप तक पहुँचा रहे है फिलाल एक तस्वीर आपके टीवी स्कीन पर जो आ रखी है वो है NDA के खेमे की बैठक के दोरान की जहाँ पर तमाम जो NDA के नेता है 21 नेता NDA के जिन्होंने अपना प्रस्ताव भी एक तयार किया और प्रस्ताव पर अस्ताक्षर करके नरिंद्र मोदी को NDA का नेता चुना गया है सर्व समत्ती से उन्होंने ये प्रस्ताव पाल्ट किया विल्कुल तो कई घटक डल जो अपना साथ देते हुए NDA को और इसी के साथ एक बार फिर से सरकार बनती हुई नजर आ रही है जीत के एट्विक के बाद एक बार फिर से प्रदान मंत्री का शपत ले सकते है नरिंद्र मोदी लेकिन उससे पहले इंडिया गटबंधन के ओर से क्या फेला हो सकता है क्योंकि लगातार इंडिया गटबंधन की ओर से बैठक लगातार जा रही है और सरकार बनाने की भी कोशिश की जा रही है जोड़ तोड की राजनीती की जा रही है जोड़ तोड की राजनीती पिंका इसलिए भी है क्योंकि जो आंकड़ा है पांसो तेन्टालीस सीटों वाली लोग सबाव में वो मेजूर्टी नमबर है दोसो बैतर बीजेपी के पास दोसो चालीस इस बार यानि के हम कहें कि एंडिये के पास दोसो बानवे सीटें हैं जो बहुमत से बीस जादा है बिल्कुल तो लोकवा चुनाव के बाद अब सरका बनाने की कवाज शुरू हो गई है दिली में अंडिये के आज पड़ी बैचक होई पीम आवास परो इस बैचक में अंडिये में शामिल पार्टियां मौजूद रहें और बिहार के मुक्य मंतरी नितीश कुमार टीडीपी प्रमुक चंदरबाबु नाइडू आजसू प्रमुक सुदेश महतो अरेलडी के जैंत चौधरी जैंसेना पार्टी के प्रमुक पवन कल्यान महराश्ट में और साती साथ आपको बता दें कि इस बैठक के दोरान 21 ने ने अस्ताक्षर किये सरुसम्ति से नरेंद्र मोदी को एंडिये का नेता चुना गया है और एक प्रस्ताव पारित किया गया 21 नेताओं के उस पर अस्ताक्षर है मुक्यमंत्री एकनाथ शिंदे जो महराश्ट के लजपी रामविलास के नेता चिराग पासवां भी इस दोरान मुझूद रहे अपना दल सोने लाल की अगर बात करें तो उसकी नेता अनुप्रिया पटेल हम के जीतन राम माजी जीतन राम माजी भी एक सीट करके आएं इस जैसा की दावा किया गया है फ्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के ओर से किस बार हम देश के विकास के लिए फिर से काम करेंगे तो NDA में शामिल जलो का समर्थन पत्राज राश्ट पती को सौपा जाएगा वह इस सूत्रों के वाले से बड़ी खबर मिल रही है कि नितीश न तीडीपी के ओर से अभी कोई मांग नहीं रखा गया है चंद्रबाबु नाइड़ू ने अपनी मांगों को सामने नहीं रखा है लेकिन इस बीच नितीश कुमार ने तीन बड़े मंत्री पत् लेकिन पत्र. पार्टी जो है जेडियू उससे ज़्यादा सीटे हैं टीडीपी के पास यानि कि तेल्गु दिशब पार्टी और जिसके प्रमु खच्वंदर बाबु नाइडू उनके पास में कुल 16 सांसद हैं तीसरे नंबर पर नितिश कुमार जेडियू है इनके पास 12 सांसद हैं और इ इन दोनों पार्टियों के पास हैं बार्टीय जनता पार्टी 240 सीटें इस बार जीत पाई हैं जो बहुमत का आकड़ा नहीं चुपाई और यही वज़ा है कि अब NDA की जब सरकार होगी तो BJP को अपने सयोगी दलों पर निरभर होना पड़ेगा ये चर्चाएं लगातार नतीजों के बाद से ही हो रही थी और अभी जिस तरह की जानकारी आ रही है शिंदे गुट की तरफ से भी पद मांगा गया है और साथी साथ नितिश कुमार ने तो तीन मंतरी पद मांगे रेल मंतराले भी उन्होंने मांग किया ये सुत्रों के अवाले से बड़ी जानकार कुकि TDP 16 सीचों के साथ दूसरी और नितीश की JDU 12 सीचों के साथ NDA में तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बन गई है दोनों ही पार्टिया इस वक्त भाजपा के लिए जरूरी है इनके बिना भाजपा का सरकार बनाना बेहद मुश्किल और ऐसे में परिंग का इसके लिए कोश नितीश कुमार भी साथ में रहें तो राजनीती में किसी भी संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता और इसलिए हर समीकर्ण को